हेलो एवरीवन, आज हम जिस नॉवल को डिस्कस करने वाले हैं वो है clear light of day. इसे लिखा है Anita Desai ने, पब्लिश किया गया है 1980 में और इसकी सेटिंग रखी गई है ओल्ड दिल्ली में। तो ये नॉवल की स्टोरी एक इंडियन फैमिली के ऊपर ही बेस्ड है। ये नॉवल बुकर प्राइज़ के लिए भी शॉर्टलिस्टेड हुई थी। Anita Desai एक ऐसी वुमेन इंडियन इंग्लिश राइटर है जो बुकर प्राइज़ के लिए तीन बार सेलेक्ट हो चुकी हैं। और जो नोटेबल अवार्ड्स इन्होंने जीते हैं वो है साहित्य अकेडमी अवार्ड, पद्म भूषण अवार्ड और जो नोटेबल वर्क्स हैं इनके वो है the zigzag way, fasting feasting and in custody और clear light of day. तो इस नॉवल के मेन कैरेक्टर्स को देख लेते हैं। आ, ये नॉवल जो है वो दास फैमिली के ऊपर है और इस दास फैमिली में फोर चिल्ड्रन हैं जिसमें दो बहनें हैं, बिमला दास और तारा, और दो भाई हैं, राजा दास और बाबा। और ये जो दो बहनों में से जो बिमला है वो सबसे ही बड़ी बहन है। दास चिल्ड्रन में फर्स्ट चाइल्ड बिमला ही है और जो सेकंड चाइल्ड है वो राजा है, थर्ड चाइल्ड तारा है और जो सबसे यंगेस्ट फोर्थ चाइल्ड है वो है बाबा। अब हम बिमला को देख लेते हैं। तो जो बिम है वो बहुत ही ज़्यादा सेल्फ कॉन्फिडेंट है और सेल्फ डिपेंडेंट है। पास ही के लोकल स्कूल में ये एक हिस्ट्री टीचर भी हैं और जो दास दास हाउस होल्ड की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बिम के ऊपर ही हैं। राजा को देख लेते हैं। तो राजा जो है वो इंटेलिजेंट है, एम्बिशियस है, उर्दू पोइट्री के लिए पैशनेट है। राजा अपना आइडियल हैदर अली को मानता है। तो ये जो हैदर अली है ये है आ, इनका जो दास हाउस होल्ड है इनका नेबर है हैदर अली और साथ ही लैंडलॉर्ड, दास हाउस होल्ड का लैंडलॉर्ड भी हैदर अली ही है। और तारा को देख लेते हैं। तारा इस जो प्रिटी है, स्वीट है, लेकिन बिम से लेस इंटेलेक्चुअल है और लेस कॉन्फिडेंट भी है। उसका ला, लाइफ में सिर्फ एक ही एम्बिशन है, मदर बनना। बाबा को देखते हैं। बाबा ऑटिस्टिक होने की वजह से एंटायरली बिम के ऊपर डिपेंडेंट है। और मीरा मासी जो है वो मिसेस दास की कज़न है और बाबा और बाकी बच्चों का ख्याल रखने के लिए दास हाउस होल्ड में आती है। बकुल तारा का हस्बैंड है और एक इंडियन फॉरेन सर्विस ऑफिसर है। बेनज़ीर राजा की वाइफ है और हैदर अली की बेटी हैं। आगे देखते हैं हम इस नॉवल के स्ट्रक्चर क्या है। ये नॉवल फोर पार्ट्स में डिवाइडेड है। फर्स्ट पार्ट जो है वो 1980 पर ही है, यानी कि प्रेजेंट टाइम पर ही बेस्ड है। सेकंड पार्ट जो है वो थोड़ा सा पीछे चले जाते हैं और 1947 के टाइम पीरियड पर बेस्ड है। पार्ट थ्री जो है वो और भी पीछे दास चिल्ड्रन के चाइल्डहुड पर चाइल्डहुड पर बेस्ड है। पार्ट फोर जो है वो वापस प्रेजेंट टाइम में आ जाते हैं। और narrative technique की बात कर लेते हैं तो इस नॉवल में Anita Desai ने थर्ड पर्सन नैरेटिव स्टाइल का यूज़ किया है और जो राइटिंग का फोकस है वो कैरेक्टर के इनर वर्ल्ड और उनके इमोशंस पर ही बेस्ड है और कैरेक्टर के इनर वर्ल्ड को शो करने के लिए फ्लैशबैक्स का यूज़ किया गया है, स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस का यूज़ किया है और इंटीरियर मोनोलॉग का यूज़ किया गया है। तो ये जो हम देख सकते हैं कि किस तरीके से जो कैरेक्टर्स है वो अपने फ्लैशबैक्स में चले जाते हैं, अपनी मेमोरीज़ को, पुरानी जो मेमोरीज़ हैं उनके बारे में कन्वर्स करते हैं। जो स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस क्या है, स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस है एक ऐसा इस स्टाइल में लिखना जिस स्टाइल की जो कैरेक्टर है उनके माइंड में उन जो भी इमोशंस आ रहे होते हैं, जो भी डायलॉग आ रहे होते हैं, जिस तरीके से आ रहे होते हैं उसी वे में ही लिखना, उसी स्टाइल में ही जो उनके इमोशन है उनको शो करना स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस है। ये फर्स्ट पर्सन में लिखा जाता है। इंटीरियर मोनोलॉग भी इसी की जैसे ही है, स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस की जैसे ही है, बस इस आ, क्या डिफरेंस है कि ये थर्ड पर्सन में लिखा जाता है। और ये जो इंटीरियर मोनोलॉग है ये भी जो भी कैरेक्टर है उनके इमोशन के को ही बताता है कि उनके माइंड में जो भी इमोशन चल रहे होते हैं, जो भी डायलॉग्स आ रहे होते हैं उनके माइंड में, वो आ, उन्हीं को ही बताना इंटीरियर मोनोलॉग है। आ, इस नॉवल में जो टाइम है उसका भी एक बहुत ही मेजर रोल है। टाइम को एज अ डिस्ट्रॉयर और एज अ प्रिजर्वर शो किया गया है। और आ, साथ ही हम देख सकते हैं आ, जो पार्टीशन है वो भी एक आ, उसका भी एक बहुत ही मेजर रोल है कि जो नेशन का पार्ट नेशन का पार्टीशन है वो पैरेलल है दास फैमिली के सेपरेशन के। जब नेशन में बाहर पार्टीशन चल रहा होता है तब दास फैमिली का भी अपना पार्टीशन हो जाता है, दास फैमिली के मेंबर भी आपस में सेपरेट हो जाते हैं। और मेजर थीम की अगर हम बात करें कि इस नॉवल के मेजर themes क्या-क्या हैं तो वो है importance of family, forgiveness and escape escapism. तो अब इस नॉवल के जो और भी इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं वो है बिम तारा के रिलेशनशिप और बिम राजा के रिलेशनशिप। तो ये जो है, ये जो themes है importance of family, forgiveness, escapism, साथ ही बिम तारा के रिलेशनशिप, बिम राजा के रिलेशनशिप, ये कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो हमें थ्रू आउट द novel जब मैं स्टोरी बताऊंगी तब आपको समझ में आ जाएगा। और टाइम का भी आपको ध्यान में रखना है कि टाइम किस तरीके से, time as a destroyer and as a preserver काम करता है, किस तरीके से धीरे धीरे समय के साथ ही चीज़ें बिगड़ती भी है और समय के साथ ही धीरे धीरे चीज़ें सुधर भी जाती है। और पार्टीशन का भी इस नॉवल में एक बहुत ही मेजर रोल है। Anita Desai के जो भी कंटेम्प्रेरी राइटर थे वो भी अपने नॉवल में पार्टीशन को शो करते थे, लेकिन डिफरेंस क्या है Anita Desai के स्टाइल के स्टाइल ऑफ राइटिंग में और आ, बाकी उनके कंटेम्प्रेरी राइटिंग में कि वो उनका जो मेजर थीम होता है वो पार्टीशन ही था कि पार्टीशन के ऊपर ही, पार्टीशन से की वजह से जो भी इवेंट्स होते हैं आ, या जो भी लॉसेस होते हैं पार्टीशन की वजह से, जो उनके कंटेम्प्रेरी राइटर थे वो पार्टीशन को इसी तरीके से उनका मेजर थीम पार्टीशन को बना के वो स्टोरी लिखते थे। लेकिन Anita Desai ने इस नॉवल में अलग स्टाइल ऑफ राइटिंग चूज़ किया है। उन्होंने कैरेक्टर के इनर वर्ल्ड को चूज़ किया है कि पार्टीशन का इफेक्ट उनके कैरेक्टर पर डायरेक्टली नहीं है, लेकिन जिस तरीके जिस वक्त बाहर पार्टीशन चल रहा होता है उसी वक्त जो दास फैमिली है उनका भी एक तरफ से पार्टीशन हो जाता है, उनके जो मेंबर है, फैमिली मेम्बर है, वो आपस में सेपरेट हो जाते हैं। तो पार्टीशन का उन पर डायरेक्ट तो इफ़ेक्ट नहीं पड़ता है, लेकिन फिर भी जो पार्टीशन है वो एक मेजर थीम, एक मेजर एस्पेक्ट इस नॉवल पे बन जाता है। तो अब हम स्टोरी देख लेते हैं। तो स्टोरी तारा से शुरू होती है। तारा फॉरेन कंट्री में रहती है और इंडिया सिर्फ वो आ, अपने भाई राजा की बेटी मोइना की वेडिंग अटेंड करने के लिए आई हुई है। और अभी जो है ये तारा, आ, राजा तो हैदराबाद में रहता है, लेकिन तारा सबसे पहले ओल्ड दिल्ली आई हुई हुई है अपनी बहन बिम के पास। हम देखते हैं बिम एक हिस्ट्री टीचर है, अनमेरिड है और अपने भाई ऑटिस्टिक भाई बाबा का ख्याल रखती हैं। बिम को इस नॉवल में बहुत ही ज़्यादा करेजियस दिखाया गया है, सेल्फ डिपेंडेंट दिखाया गया है। और ये तारा शादी के बाद बिम से ही मिलने के लिए आई हुई है। तो बिम, जब तारा बिम को मोइना की वेडिंग अटेंड करने के लिए अपने साथ हैदराबाद जाने के लिए कहती है तो बिम तारा को एक राजा का पुराना लेटर शो करती है। अब इस लेटर में एक्चुअली में होता क्या है कि हैदर अली जो उनका लैंडलॉर्ड होता है वो राजा का फादर इन लॉ भी होता है और हैदर अली के डेथ के बाद जो सारी प्रॉपर्टी है वो राजा के नाम पर ही हो जाती है। तब राजा बिम को एक लेटर लिखता है और उस लेटर में वो लिखता है कि आ, बताता है कि हैदर अली के डेथ के बाद सारी प्रॉपर्टी उसी की हो गई है, तो इस हिसाब से जिस घर में बिम और बाबा अभी रह रहे हैं वो भी राजा के ही अब आ, नाम हो चुका है। और तो राजा कहता है भाई होने के नाते वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझता है और इसीलिए अब वो घर नहीं बेचेगा और वो पुराने रेंट पर ही आ, बिम और बाबा को रहने देगा। यानी कि वो अब ये कहता है कि वो रेंट को बढ़ाएगा नहीं और पुराने रेंट पर ही आ, आ, बिम और बाबा को जो है उस घर के लिए पुराना ही रेंट देना पड़ेगा। तो ये जो रेंट की बात है, हाउस रेंट की, वो बिम को बहुत ही ज़्यादा हर्ट करती है और वो बिम बहुत ही ज़्यादा इंसल्टेड फील करती है। और यही लेटर वो तारा को भी दिखाती है कि देखो राजा ने किस तरीके से मुझे ये लेटर लिखा था।
तो इसलिए वो वेडिंग में जाने के लिए बिल्कुल भी रेडी नहीं होती है। तो हम पार्ट टू में देखते हैं कि जो पार्ट टू है वो 1947 के पार्टीशन टाइम पर बेस्ड है। तो इस समय अभी हमें दिखाया जाता है कि जो राजा है वो बहुत ही ज़्यादा बीमार है, उसे टीबी हुआ है और बिम उसका ख्याल रख रही है। लेकिन राजा अभी हैदर अली के लिए परेशान है। क्यों? क्योंकि बाहर पार्टीशन रायट चल रहा है और हैदर अली बिना किसी को बताए हैदराबाद जा चुके हैं। इसीलिए राजा जो है वो हैदर अली के लिए बहुत ज़्यादा परेशान है कि इस तरीके से पार्टीशन राइट में मुस्लिम है हैदर अली, तो आ, मुस्लिम होने की वजह से उनको कोई परेशानी ना हो आ, इस राइट में उनका वो कैसे हैं नहीं हैं, वो जो राजा है वो सिर्फ हैदर अली के लिए ही परेशान है। और जो मीरा मासी है वो अल्कोहलिज्म की वजह से मर चुकी हैं। टीबी से ठीक होने के बाद हम देखते हैं कि राजा भीम को अकेला छोड़ के हैदर अली के पास हैदराबाद ही चले जाता है। तारा भी भीम को अकेला छोड़ के चली जाती है बकुल से शादी करके। और हम देखते हैं कि जब बाहर नेशन में इतनी उथल पुथल हो रही है, बाहर पार्टीशन का टाइम पीरियड है, गांधी जी की भी डेथ हो जाती है, तो बाहर नेशन में इतनी उथल पुथल चल रही है, लेकिन बिम अकेली है और दास हाउस होल्ड की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उसे अकेली ही संभालनी पड़ रही है। तो सब उसे छोड़ के जा चुके हैं, राजा भी उसे छोड़ के जा चुका है, तारा भी उसे छोड़ के जा चुकी है। अब हम पार्ट थ्री देखते हैं। तो इस नॉवल का जो पार्ट थ्री है वो इन जो दास चिल्ड्रन हैं उनके चाइल्डहुड के ऊपर बेस्ड है कि जब दो जब सारे बच्चे छोटे छोटे थे तब मीरा मासी जो एक विडो थी अपने ससुराल वालों से परेशान थी, तब वो दास हाउस होल्ड में आ जाती है बाबा का और बाकी बच्चों का ख्याल रखने के लिए। और हम देखते हैं कि बिम और राजा का आपस में बहुत ही ज़्यादा क्लोज बॉन्ड है। दोनों ही अपने जो पेरेंट्स हैं उनके नेग्लेक्टिक एटीट्यूड को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं। उनके जो पेरेंट्स हैं वो अपने बच्चों के साथ ज़्यादा टाइम स्पेंड नहीं करते हैं और सिर्फ कार्ड्स कार्ड्स के साथ प्ले करने में ही अपना टाइम बिताते रहते हैं, बाहर चले जाते हैं। और बिम और राजा उनके ये जो कार्ड्स के साथ खेलने वाली आदत है ये बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं। दोनों को ही पोइट्रीज़ का शौक़ होता है। बिम अपने जो स्कूल की हेड गर्ल होती है और राजा को भी बिम बहुत अच्छी लगती है। दोनों में ही बहुत क्लोज बॉन्ड होता है और दोनों ही हीरोज़ बनना चाहते हैं। लेकिन हम दूसरी तरफ देखते हैं तारा, तारा के इतने एम्बिशंस नहीं होते हैं। तारा सिर्फ एक मदर बनना चाहती है और जो बात बिम और राजा को ज़्यादा पसंद नहीं होती है। तो अब हम फाइनल पार्ट को देखते हैं कि फाइनल पार्ट में प्रेजेंट टाइम में आ जाते हैं हम इस नॉवल में। तो हम देखते हैं कि तारा बिम को मनाती है कि राजा को माफ़ कर दिया जाए और जो चिट्ठी राजा ने दी थी वो उसे उसे फाड़ के फेंक दिया जाए।
तो इसी फाइनल पार्ट में ही हम देखते हैं कि जो बिम है वो पहली बार इतना गुस्से में होती है और बाबा के ऊपर एक्सप्लोड हो जाती है, बाबा के ऊपर अपना गुस्सा सारा का सारा जाहिर कर देती है। गुस्सा ठंडा होने के बाद बिम शांत हो जाती है और उसे एहसास होता है कि फैमिली ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और वो राजा को माफ़ करने के लिए भी तैयार हो जाती है। जब तारा को जाने जा रही होती है तो बिम उसे शादी से वापस राजा के साथ ही घर में आने के लिए कहती है। वो राजा को अब माफ़ कर चुकी थी और उसे पता चल जाता है कि फैमिली ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो इसीलिए वो राजा को माफ़ कर देती है। तो इस स्टोरी में हमें क्या मिलता है? इस स्टोरी में हम देखते हैं कि बिम और तारा में क्या रिलेशनशिप है, है ना। तो हम देखते हैं कि दोनों ही सिबलिंग है, इसीलिए नेचुरली वो नेचुरल बॉन्ड तो होता ही है उन दोनों में, लेकिन उन दोनों की पर्सनैलिटीज़ एक दूसरे से इतनी ज़्यादा अलग होती है कि उनके रिलेशनशिप को जो प्रॉब्लमेटिक बना देता है। तो दोनों ही जो है वो इंडियन वुमेनहुड के अलग अलग नोशन को दिखाते हैं, अलग अलग आइडियाज़ को दिखाते हैं। बिम जो कि अनमेरिड है, वो थोड़ी मेलंकोलिक है, दुखी है और डिसइल्यूजनड है, मतलब हमेशा थोड़ी सी उलझनों में रहती है क्योंकि सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो है वो बिम के ऊपर ही है। लेकिन हाँ, ये है कि पूरे नॉवल में हम देख सकते हैं कि बिम कितनी करेजियस है, सेल्फ सेक्रीफाइस है, वो फैमिली के लिए अपने बारे में ना सोच के फैमिली के बारे में पहले सोचती है, इंडिपेंडेंट है, आ, उसका हीरोइक नेचर है, वो सिचुएशन से भागती नहीं है। चाहे चाइल्डहुड की मेमोरीज़ की बात किया जाए कि जो भी छोटे छोटे इवेंट्स थे वो वो किसी भी सिचुएशन से भागती नहीं है बिम, बल्कि उसका सामना करती है और सबसे पहले वो अपनी फैमिली के बारे में, फैमिली का ध्यान रखती है, आ, और बाबा का भी वो बहुत अच्छे से ख्याल रखती है। और वहीं दूसरी तरफ हम तारा को देखते हैं, तारा जो कि मैरिड है और टोटली वो अपने हस्बैंड पर डिपेंड है और जो तारा है वो आ, शादी को वो एक तरीके से एस्केप रूट की जैसे देखती है। शादी करके वो जो ये दा, दास हाउस होल्ड की जो भी ये डार्क जो डार्कनेस है वो उससे भागने के लिए वो शादी बकुल से शादी कर लेती है और ये सब सारी सिचुएशन से भाग जाती है। और हम देखते हैं कि तारा का साथ ही अपने लाइफ में कोई एम्बिशंस नहीं होते हैं, लेकिन हाँ, ये तारा ही है जो बिम और राजा को साथ में आने के लिए पहली बार बात करती है, बिम को कहती है कि वो राजा को माफ़ कर दे और साथ में तारा गिल्टी भी फील करती है आ, बिम को अकेला छोड़ देने के लिए, सारी प्रॉब्लम्स को टैकल करने के लिए। बिम अकेले ही सारे प्रॉब्लम्स के साथ टैकल करती है, तो आ, तारा अब गिल्टी फील करती है कि वो सब कुछ छोड़ के भाग चुकी थी और बिम अकेले रह गई थी। तो अब जो इस स्टोरी में साथ ही हम बिम और राजा की भी रिलेशनशिप को देखते हैं कि दोनों में जब छोटे थे तो दोनों में बहुत क्लोज बॉन्ड था, दोनों ही अपने माता पिता के का वो अटेंशन चाहते थे, लेकिन माता पिता उनको नेगलेक्ट करते थे और अपने कार्ड्स के साथ प्ले करते रहते थे। तो दोनों ही उनके इस हैबिट को बदलना चाहते थे, दोनों ही हीरोज़ बनना चाहते थे। और लेकिन जब बड़े हो जाते हैं तब बाबा जो है वो सॉरी जो राजा है वो बिम को अकेला छोड़ के हैदराबाद चला जाता है। और हैदर अली के मरने के बाद वो साथ ही वो बिम से रेंट की भी बात करता है कि भाई आ, आ, तुम पुराने ही रेंट में रह सकती हो, मैं रेंट नहीं बढ़ा रहा हूँ। तो ये एक तरीके से ये भाई का एटीट्यूड नहीं है, ये एक ऑनर जैसा एटीट्यूड है। तो भाई होने के नाते जहाँ उसे अपनी बहन की मदद करनी चाहिए, सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लेनी चाहिए, तो वो अभी ऑनर जैसे बात करता है कि नहीं भाई मैं तुम्हें पुराने ही रेंट में रहने दूंगा, मैं रेंट नहीं बढ़ाऊंगा। तो ऐसा नहीं, उसे नहीं करना चाहिए था। और इसी बात पे बिम भी बहुत ज़्यादा हर्ट फील करती है और उसे इस बात से बहुत ही ज़्यादा दुख होता है। लेकिन हम एंड में देखते हैं कि बिम जो है फिर भी राजा को माफ़ कर देती है और वो फैमिली की इम्पोर्टेंस को समझती है। तो ये जो स्टोरी है इसमें बिम के एक्शन से ही हम समझते हैं कि सेल्फ सेक्रीफाइस क्या है, फैमिली की क्या इम्पोर्टेंस है और किस तरीके से बिम जिस तरीके से राजा को माफ़ कर देती है उसी से हमें पता चल जाता है कि फैमिली की क्या इम्पोर्टेंस है, forgiveness की क्या इम्पोर्टेंस है। और ये जो है तारा जिस तरीके से बिम को अकेला छोड़ के चली जाती है लेकिन फिर भी बाद में गिल्टी फील करती है और बिम और राजा को साथ में लाने की कोशिश करती है। तो इस पूरे नॉवल का जो मेन कॉन्सेप्ट है वो फैमिली ही है कि किस तरीके से आपस में ये इनका जो बॉन्ड है वो आ, मन में दुख होने के बाद भी अलग-अलग एक समय में जो है वो शायद आपस में बिछड़ चुके थे, लेकिन फिर भी एंड में उनके लिए जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है वो फैमिली ही होता है। और टाइम के साथ धीरे-धीरे सब चीज़ें सुधर जाती है। तो हम देखते हैं कि टाइम जो है समय के साथ ही राजा छोड़ के चला जाता है बिम को अकेले, तारा भी अकेले छोड़ के चली जाती है, लेकिन ये समय के साथ ही चीज़ें ठीक हो जाती है। और एंड में जो है बिम वो राजा को भी माफ़ कर देती है, तारा भी बिम के पास आती है और अब गिल्टी फील करती है। तो जो मेन जो इसका मेजर थीम है वो फैमिली ही है। तो आई होप आपको ये स्टोरी समझ में आई होगी। आ, कुछ भी अगर आपको डाउट है आप कमेंट कर सकते हो और साथ में आ, आप नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Okay, thank you.